जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का nokarikhabar डॉट कॉम के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ग्राम panchayat की तरफ से आ चुकी साल 2023 के लिए बम्पर नई सीधी भर्तियों के बारे में, जहां पर आप सभी के लिए 3500 से भी अधिक नंबर ऑफ वैकेंसीज के ऊपर भर्तियों के नोटिफिकेशन और ऑफलाइन आवेदन करने के लिए अप्लीकेशन फॉर्म भी जारी कर दिए गए हैं। आप सभी को पंचायत सहायक के पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे, जिनके लिए कक्षा 10वीं और 12वीं पास वाले कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, साल 2023 के लिए मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज की तरफ से बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ आ चुकी है। अगर आप सभी लोग अपने गांव या जिले के ग्राम panchayat के अंदर एक अच्छी सी पोस्ट पर परमानेंट सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं, वो भी बिना किसी परीक्षा और इंटरव्यू के, केवल और केवल मेरिट लिस्ट के आधार पर सिलेक्शन के बेसिस पे, तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ा मौका आ चुका है। दोस्तों, आगे इस वीडियो में नोटिफिकेशन को डाउनलोड करेंगे, आपको आवेदन ऑफलाइन कैसे करना है, कैसे भरना है, कौन सी गलती नहीं करनी है जिस वजह से आपका फॉर्म कैंसिल या रिजेक्ट कर दिया जाए, इसके बारे में भी आपको जानकारी देने वाले हैं। आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग 10वीं या 12वीं पास हैं और अपने ज़िले या ग्राम के अंदर जो है तो ग्राम panchayat में सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं, तो आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर पूरी आखिरी तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और आगे आने वाली वीडियो की अपडेट को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। तो आइए बेसिक जानकारी देखते हैं, उसके बाद आपको नोटिफिकेशन और ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भी दिखाते हैं। तो दोस्तों, आप सभी को सबसे पहले तो यहाँ पे 3544 पदों पर भर्तियाँ देखने को मिलेंगी, जहाँ पे पंचायत सहायक की पोस्टें देखने को मिलेंगी। इनके लिए आवेदन मांगे गए हैं। आप लोग आने वाली 2 फरवरी 2023 तक आवेदन कर पाएंगे। All over in India, Bharat के किसी भी राज्य से आवेदन करेंगे। साथ ही साथ मेल एंड फीमेल, महिला पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। ऑफलाइन तरीके से आवेदन होंगे। अप्लीकेशन फीस बिल्कुल फ्री है, निःशुल्क आवेदन करेंगे और 18 साल से लेकर 40 साल का कोई भी कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर सकता है। आप लोगों ने अगर टेंथ प्लस टू यानी कि दसवीं बारहवीं पास करी है तो आप सभी लोग एलिजिबल हैं आवेदन करने के लिए। वेतन के बारे में आगे बताएंगे। और यहाँ पे सबसे अच्छी बात कि बिना किसी परीक्षा और इंटरव्यू के केवल और केवल मेरिट के आधार पे आप सभी का चयन होने वाला है। तो आइए चलिए नोटिफिकेशन को डाउनलोड करते हैं और आपको ऑफलाइन आवेदन करने के प्रोसेस के बारे में भी जानकारी दे देते हैं।
तो दोस्तों हमारा ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन हो चुका है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। पंचायती राज विभाग की तरफ से ये भर्तियों के नोटिफिकेशन 9 जनवरी 2023 के दिन जारी किए गए हैं। बात करें कि यहाँ पे कौन सी भर्तियाँ, तो देखिए पंचायत सहायक accountant cum data entry operator के पदों पर यहाँ पे 3544 पदों पर भर्तियों के नोटिफिकेशन आउट किए गए हैं। आप लोग यहाँ पे देख भी सकते हैं। आवेदन आप लोग 17/1/2023 यानी कि 17 जनवरी से लेकर 2/2/2023 यानी कि 2 फरवरी तक कर पाएंगे। इसके बाद देखिए पंचायत सहायक accountant cum data entry operator के चयन की समय सारणी यहाँ पे दी गई है। सबसे पहले तो आप लोग आवेदन यहाँ पे देख सकते हैं कब से लेकर कब तक चलेंगे, तो 17 जनवरी 2023 से 2 फरवरी 2023 तक आप लोग आवेदन पत्र जमा करवा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो डेट वगैरह दी गई है आप लोग इसको चेकआउट करें। मैं मेन मेन चीज़ें यहाँ पे जो है तो कवर करने वाला हूँ। आवेदन करने की प्रक्रिया यहाँ पे बताई गई है कि आपको ऑफलाइन तरीके से फॉर्म को भर के यहाँ पे भेजना होगा और कैसे भेजना है इसके बारे में आगे हम बात करेंगे। जब आप लोग इसको स्क्रॉल करेंगे तो इसी के साथ में आपको एक ऑफलाइन एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा जो कि है पंचायत सहायक accountant cum data entry operator पद हेतु आवेदन पत्र। पहले इसको देख लेते हैं कैसे भरना होगा। सबसे पहले यहाँ पे आपको अपनी फोटोग्राफ लगानी होगी। इसके बाद आवेदित ग्राम panchayat का नाम, जिस भी ग्राम panchayat से आप लोग आवेदन कर रहे हैं, विकास खंड का नाम, जनपद का नाम यहाँ पे आपको डालना होगा। आवेदक का नाम यहाँ पे डालिए, पिता का नाम डालिए, माता का नाम डालिए और इसके बाद यहाँ पे आपको अपनी जन्म तिथि भी डालनी होगी। आयु बतानी है कि 1 जुलाई 2022 से कितने साल, कितने महीने और कितने दिन के हो गए हैं। लिंग की बात करें तो यहाँ पे आपको अपना जेंडर बताना है, महिला, पुरुष या अन्य में, और श्रेणी बतानी है कि आप कौन सी श्रेणी में आते हैं, सामान्य, ओबीसी, एससी या एसटी। उसके बाद आपको अपना स्थायी पता एक लाइन में लिखना है। पत्र व्यवहार का पता यहाँ पे परमानेंट आपको यहाँ पे जो अभी का पता है वो डालना है। यहाँ पे आधार कार्ड का एड्रेस डालना है और साथ में यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर डालना है। शैक्षिक योग्यता की बात करें तो यहाँ पे आपको अपना हाई स्कूल यानी कि 10वीं और 12वीं की जानकारी देनी है, जैसे कि मैं स्टार्टिंग से आपको बता रहा हूँ। कैसे क्या फिल करना आइए देखते हैं। सबसे पहले बोर्ड का नाम लिख देंगे, उसके बाद कौन से विषय से पास किए हैं, कितने का पूर्णांक था और उसमें से आपको कितना मिला, किस श्रेणी में आए और कितने आपके परसेंट बने। कार्य का अनुभव वर्ष में अंकित कर सकते हैं अगर है तो यहाँ पे लिखिए 2 वर्ष का, 3 वर्ष का। कोविड नाइन्टीन से मृत व्यक्ति के वारिसान के रूप में आवेदन किया जा रहा, हाँ या नहीं बताना है। मृतक का नाम अगर हाँ है तो मृतक का नाम जरूर लिखिए। आवेदक का मृत के संबंध पति या पत्नी या पुत्री या अविवाहित पुत्री, विधवा पुत्री, विधवा माँ, अविवाहित भाई बहन यहाँ पे टिक करना होगा, जो भी आपका रिलेशन रहा हो कोविड में मृत्यु वाले से। इसके बाद यहाँ पे मृत्यु की तिथि आपको बताना है, उसका प्रमाण पत्र जरूर से आपको फोटोकॉपी के रूप में इस फॉर्म के साथ में अटैच करना होगा। इसके बाद एक घोषणा पत्र मिलेगा जिसके अंदर बताना है कि मेरे द्वारा दी गई सारी जानकारी सही है, आवेदनकर्ता के हस्ताक्षर दिनांक के साथ होने चाहिए और प्राप्त यहाँ पे रसीद जो है तो आपको ग्राम panchayat, विकास खंड, जिला पंचायत राज अधिकारी से प्राप्त करना होगा। यहाँ पे प्राप्तकर्ता के हस्ताक्षर, मुहर, प्राप्तकर्ता का नाम और दिनांक कंपलसरी है।
इसके बाद देखिए यहाँ पे बोला गया है पंचायत सहायक accountant cum data entry operator के रिक्त पदों पर ग्राम panchayat वार विवरण। यहाँ पे ग्राम panchayat और उसका विवरण है। देखिए सीरियल नंबर दिया गया है, डिवीजन, डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक और ग्राम panchayat. यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना है कहाँ के लिए आपको आवेदन करना है। टोटल बानवे पेजेस का पीडीएफ है, इसके अंदर आपको सारी की सारी ग्राम panchayat ब्लॉक के नेम यहाँ पे सीरियल वाइज मिल जाएंगे। आपको चेकआउट करना है कैसे आपको आवेदन कहाँ के लिए करना है, क्योंकि यहाँ से सेलेक्ट करके आप लोग अपने फॉर्म में फिल करेंगे। टोटल ये 92 पेजेस का पीडीएफ है, इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो मैं स्क्रॉल करके आपको एक बार यहाँ पे दिखा देता हूँ। उसके बाद आपको वेबसाइट पे ले चल के कैसे नोटिफिकेशन को डाउनलोड करेंगे, फॉर्म को डाउनलोड करेंगे, इसके बारे में आपको जानकारी दे देते हैं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं ग्राम panchayat की तरफ से आ चुकी साल 2023 के लिए बम्पर सीधी भर्तियों के बारे में, जहां पे आप सभी के लिए 3544 पदों पर बिना किसी परीक्षा और इंटरव्यू के केवल और केवल मेरिट के बेस पे सिलेक्शन के लिए भर्तियों के नोटिफिकेशन और ऑफलाइन आवेदन करने के लिए एप्लीकेशन फॉर्म जारी कर दिए गए हैं। महिला पुरुष दोनों कैटेगरी के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे और 18 से लेकर 40 साल तक के कैंडिडेट ऑफलाइन तरीके से आवेदन कर सकते हैं। 2 फरवरी 2023 यहाँ पे आखिरी डेट होने वाली है आवेदन करने की। आवेदन शुल्क बिल्कुल फ्री है, आप लोग निःशुल्क आवेदन कर पाएंगे। अगर वीडियो आपको काम की लग रही हो तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करना बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। आइए चलते हैं आज के अपने मेन टॉपिक और Official Website पर। दोस्तों आपको आवेदन करने का, नोटिफिकेशन डाउनलोड करने का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और आप लोग जहां पे कमेंट करते हैं फर्स्ट कमेंट के अंदर पिन कर दूंगा, तो क्लिक करके इस पेज पे आ पाएंगे। यहां पे आने के बाद देख सकते हैं सरकारी exam dot co dot com की वेबसाइट पे हैं। आपको ध्यान में रखना है, गूगल पे जाके सर्च करना है सरकारी exam dot co dot com, आपको ये वेबसाइट मिल जाएगी। यहाँ पे आने के बाद देख सकते हैं पंचायत सहायक भर्ती 2023 के लिए पंचायत सहायक के पदों पर आ गई भर्ती, दसवीं बारहवीं पास कर सकते हैं आवेदन, आपको फॉर्म भरना होगा। देख सकते हैं पंचायत सहायक भर्ती 2023 नोटिफिकेशन आउट फॉर 3544 पंचायत सहायक पोस्ट वैकेंसी। उसके बाद जब आप लोग यहाँ से नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे सारी जानकारी इस वैकेंसी की मिलेगी। देख सकते हैं पंचायत सहायक account cum data entry operator की पोस्टें हैं, जहाँ पे आपको 3544 पोस्टें मिलेंगी। 17 जनवरी 2023 से लेकर 2 फरवरी 2023 तक आपको ऑफलाइन तरीके से आवेदन करने होंगे। इसके बाद बात करते हैं एजुकेशन के बारे में, तो टेन ट्वेल्थ पास कैंडिडेट यहाँ पे, दसवीं बारहवीं पास कैंडिडेट यहाँ पे आवेदन कर पाएंगे। और इसके बाद आपकी एज है जो कि 18 से लेकर 40 साल की होनी चाहिए। Then बात करते हैं सिलेक्शन के बारे में। कोई भी एग्जाम या इंटरव्यू आपका नहीं होगा, केवल और केवल मेरिट के आधार पे आप सभी का चयन होने वाला है। वेतन की बात करें तो रूल के हिसाब से छः हज़ार रुपये स्टार्टिंग का आपको पर मंथ में दिया जाएगा। और इसके बाद यहाँ पे देखें आपकी जो एप्लीकेशन फ़ीस है बिल्कुल फ्री है, चाहे आप किसी भी कैटेगरी के उम्मीदवार कैंडिडेट क्यों ना हो।
इसके बाद आपको ऑफलाइन आवेदन कैसे करना है इसकी जानकारी यहाँ पे दी गई है, मैंने आवेदन करके दिखा दिया है। यहाँ से आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, यहाँ से नोटिफिकेशन मिल जाएगा और Official Website भी यहीं से आपको देखने को मिल जाएगी। अधिक जानकारी के लिए आपको सरकारी रिजल्ट सॉरी सरकारी exam dot co dot com Google पे टाइप करना है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं सरकारी exam dot co dot com आपको वेबसाइट और पोस्ट के साथ एप्लीकेशन फॉर्म प्लस नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ नेक्स्ट अपडेट में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।